नमस्कार मुझे यह समझ में नहीं आता है कि जैसे ही कोई भी हिंदू फेस्टिवल नजदीक आता है तो इनका प्रोपगेंडा स्टार्ट की हो जाता है पहले बॉलिवुड वाले लोग प्रोपगेंडा फिला रहे थे और अब क्लोफिंग ब्रैंड्स भी प्रोपगेंडा ले लगे हैं आपको याद होगा कि कुछ सब तहां पहले सिए टार्स निकाला था और उस एड में फीचर किया गया था अमीर खान को और आमीर खान कहा रहे थे कि देखो जो रोड है ना वह पटाके फोरने के लिए पटाके अगर आपको फोरना है तो आप सोसाइटी के अं इन रूड नमाज परने के लिए जरूर है रूड पर कोई भी आता है और नमाज परने लगता है ट्राफिक जाम कर देता है इंडिया ही नहीं इंडिया के बाहर के में दिखा गया इतना लंबा जाम लगा हुआ था कहीं कहीं पर तो रूड पर अचानक से 10-12 घंडे के अगर उनके पास सुसाइटी का कंपाउंड नहीं है तो आप सब लोग आमीर खान के घर में जाना उनके घर पर पठाके अराम से फोर ना क्योंकि रोड पर पठाके नहीं फोर सकते हो ना जस्ट इमेजिन अगर सब लोगों के साथ साथ अब्दुल भी पठाके फोरने अमी अब ही क्या प्रोपगेंडा चल रहा आपको मालू मैं अभी इंडिया जो कि लोटिंग ब्रांड है उसका कहना है कि यह जो दिवाली है ना दिवाली वह दिवाली नहीं है वह जशने रिवाज है इस ट्वीड में देखे इनका कहना है कि क्योंकि हम लोग लाइट और लव वेलकम कर रहे है जिसको कि जसने रिवाज बोलता है जिसको दिवाली नहीं बोलते हैं यह आप लिख लो अगले साल ना यू पीएसी के एक्जाम में आने वाला है पहले इन्होंने हमारे फेस्टिवल्स पे टेक्ग या कभी प्रोपगंडा फ्यलाता है छी फोपठाके नह आप दिस्क्रिप्शन जाके चेक किजिएगा फिर उसके बाद प्रोपगेंड़ा जाते हैं कि आप मिठाई मत खाऊ मिठाई खौगे नो तो आपका वेड़ बढ़ जाएगा इसलिए मिठाई सिहत किल अच्छी नहीं है फिर कहा जाते हैं कि आप लाइट भी मत लगा अपने पूजा पाट करोगे तो उसमें दूद की बरबादी होती है और अगर लोग अब आज नहीं उठाते हैं इनके खिलाप सकते सकत करवाई नहीं करते हैं तो याद रखिएगा दो से तीन साल के बाद ऐसा कहा जाएगा तुम तिलग भी मत लगा तिलग लगाने से तुम गमा नहीं फ्रूरा और आपको वह वाली कहानी जरूरे यादर हो गी एक मैढक होता है जिसको उबलते हुए पानी में डाल दी जाता है जो की तुरंद उचल के बाहर आ जाता है लेकिन की इसा मेर जाते है तो यह चीज़े जरूर होती दिखेंगी दीरे दीरे जब कोई चीज़े होती है तो लोगों को समझ में नहीं आता है अचानक से जब कुछ होता है तब लोगों समझ में आता है तो इससे पहले कि यह सब प्रोपगेंड़ आपको देखने के लिए मिले आवाज उठाईए और इफरेंट डिफरेंट डिफरेंट एक्ट एक्ट्रैसेश की जन देन आ जाता है नोचाण के आपके घ्यान के जेगा क्योंकि दिवाली नजदीक आ रही है तो इस तरीके के ज्ञान देने वाले लोग बहुत सारे मिलेंगे और बहुत सारे लोग अपने स्टेटस पर डालेंगे कि दिवाली में पटाके मत करो यह मत करो वू मत करो ऐसे से लोगों वाटसएप के अंदर घुशके दो-तीन जहां पर लगाईएगा